Assalamualaikum, Welcome to Student 2, आज किस लेक्चर में Chapter 4, Icom Part 1, Business Math, बुखे शाहिद जमाल की, Chapter हमें पास 4.8, Question है हमें हमें पास 4.83, Find in general form equation of the straight line passing through the points 0, 3 and 5, 2, also find x-intercept and y-intercept, तो सबसे पहले हमने general form वाल equation find करनी है, दो points दिये हैं, so points जब भी 2 दिये हैं हो, यानि कि दोनों bracket points के ही हो, तो हमें formula पता है, y-y1 is equal to y2-y1 upon x2-x1 and then x-x1, ठीक है, so y-y1, यह है x1, यह है y1, यह है x2, y2, so y1, 3 is equal to y2, 2-3 upon x2 में हैं हमें पास 5-0, और x-0, x1 की जगा 0, ठीक है, y-3 is equal to, 2 में से 3 गए, 1 बचा, minus का और यहां पर 5, x-0 इसी तरहां से, अब यहां पर 5 उदर चला गया, तो यह हो गया, 5y-3 is equal to, यह हो गया, minus x, minus, minus, plus का, 10, 0, अब यहां पर, 5y-5, 3, 15 is equal to, minus x, plus 0, ठीक है, अब plus 0 है, तो 0 लिखने की ज़रुद नहीं है, ना भी लिखें तो, अब यहां पर 15 है, वहां चला जाएगा, so, 5y is equal to, minus x, plus 15, ठीक है, अब, हमाएं पास जो, अब equation बनी है, वह है, 5y is equal to, minus x, plus 15, तो हमने यहां पर इसे general form में लिखना है, so, general form में क्या होता है, तमाम जो variables या numbers एक तरह आएंगे हो, पूरी equation 0 के equal हो जाती है, ठीक है, so, हमाएं पास यहां पर है, 5y, ठीक है, plus x, और minus 15 is equal to 0, ठीक है, अगर आप इसे तर्टीब दिना चाहेती हो जाएगा, x, plus 5y, minus 15 is equal to 0, ठीक है, अब हमने find करना है, x-intercept and y-intercept, अब equation में से हमें y-intercept और x-intercept निकालना है, तो x-intercept और y-intercept हमने पहले किया नहीं है, बट यह वाला तरीका जो है equation से निकालना यह थोड़ा different है, बट बहुत ही जादा असान है, तो सबसे पहले हमने इस equation को करना है, standard form में, किस नहां से, x plus 5y is equal to 15, ठीक है, यानि के ax plus by is equal to 15, ठीक है, अब हमने क्या करना है, y-intercept निकालना होगा, तो x को 0 करेंगे, और x-intercept निकालना होगा, तो y को 0 करेंगे, तो सबसे पहले हम निकालते है, x-intercept, x-intercept, ठीक है, तो इसके लिए हमने y को 0 करना है, x plus y, यह पूरी value क्या होगा, 0 is equal to 15, तो यह क्या होगा, x is equal to 15, यानि के x-intercept क्या आगया, 15, ठीक है, अब y-intercept, y-intercept के लिए, हमने x को 0 करना है, that means, 0 plus 5, y is equal to 15, so यह होगा, y is equal to 15 upon 5, 5-1-5, 5-3-15, so y-intercept क्या आगया, 3, answer, चीक है, तो पहले हमने points की मदद से, general form ने equation find किया, then हमने, जो हमाई पास equation आई, उसकी मदद से, हमने x-intercept और y-intercept find किया, उमीद करती हूँ, question आपको अच्छे समझ आ गया होगा, मज़ीद exercises and questions के लिए, चैनल को करें, subscribe, and साथ ही अपने classmate and friends से share भी जरूर करें, मिलते हैं next video में, तब तक के लिए, Allah Hafiz,